Hello everyone, welcome back to my channel. I am Pooja और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं SSC CPO 2022 और 2023 के शिफ्टों में जो हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि आखिरकार एग्जामिनर आपसे कैसे क्वेश्चन पूछना चाहता है और आपको कौन से टॉपिक को कवर करने की जरूरत है। सो वीडियो को एंड तक देखना है। एंड में एक क्वेश्चन ऑफ the day भी है जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो I hope आपको आज का टॉपिक क्लियर हो गया होगा, SSC CPO PYQs with explanation history, ये आज का हमारा टॉपिक है। इसके पहले मैंने SSC CGL 2022, 2023 and SSC JE 2022-23 के सभी क्वेश्चन जो हिस्ट्री के सभी शिफ्टों में आए हुए थे वो डिस्कस कर दिए हैं विथ Explanation. अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप बिल्कुल देख सकते हैं। इसके अलावा मैंने साइंस भी स्टार्ट किया हुआ है, राइट। तो साइंस में सीजीएल, सीजीएल 2023 में साइंस में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे वो मैंने डिस्कस कर दिए हैं। सेकंड पार्ट बहुत जल्दी लेकर आऊंगी। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो। अगर आपको किसी को भी पीडीएफ की रिक्वायरमेंट है आपके इन PYQs की, तो आप बिल्कुल मेरे टेलीग्राम को जोड़ सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं, Pooja Jain CA247, और यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, जो भी PYQs की पीडीएफ या करंट अफेयर्स की पीडीएफ होती है। डेली करंट अफेयर्स भी होता है सुबह 8 बजे, जो आप सभी लोगों के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। So let's begin. First question हम देखेंगे, With reference to the land revenue system of the Mughal Empire, the term blank was the amount assessed. देखिएगा यहाँ पे मुगल एम्पायर में एक शब्द इस्तेमाल किया जाता था लैंड रेवेन्यू सिस्टम के लिए। बेसिकली जैसे कि अभी गवर्नमेंट क्या करती है, हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री क्या करती है, कुछ एस्टिमेशन देती है ना कि हमारा इस साल जीएसटी कलेक्शन इतना होगा या जीडीपी इतनी रहेगी, और बाद में एक्चुअली कलेक्शन पता चलता है जब फाइनेंशियल ईयर खत्म होता है। वैसे ही यहाँ पर कितना लैंड रेवेन्यू जनरेट होगा, एक अमाउंट असेस किया जाता है जिसे बोला जाता था जमा, ठीक है, और जितना एक्चुअली अमाउंट रिसीव होता था उसे बोला जाता था हासिल। क्लियर? तो यहाँ पे दो शब्द हो गए, जमा एंड हासिल। तो ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। The arrangement for the collection of land revenue consisted of two stage, these were assessment and then actual collection of the land revenue. Assessment को कह दिया जमा और एक्चुअल जो कलेक्शन हुआ उसको बोल दिया हमने हासिल। क्लियर? अब यहाँ पे मुगल एम्पायर की अगर बात कर रहे हैं तो आप यहाँ पर एक स्ट्रक्चर देख पाएंगे जिस तरीके से इनका एडमिनिस्ट्रेशन रन होता था। सबसे ऊपर होता है राजा, जिसको हम बोलते हैं बादशाह। बादशाह का जो पूरा का पूरा एरिया है, उनका पूरा किंगडम है, वो छोटे छोटे सूबाज में डिवाइडेड होता है और सूबा को बोला जाता था प्रोविंस, जिसका हेड होता था सूबेदार। फिर सूबेदार जो होता था या सूबा जो होता था उसको हम दो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स में डिवाइड करते थे और डिस्ट्रिक्ट्स को बोलते थे सरकार। डिस्ट्रिक्ट को क्या बोल रहे हैं हम मुगल एरा में? आंसर हो जाएगा सरकार। एक था फौजदार और एक था आपका अमल गुजार, तो अमल गुजार बेसिकली लैंड रेवेन्यू के लिए रिस्पॉन्सिबल था, ठीक है। फिर सरकार के बाद होते थे सब डिस्ट्रिक्ट, जिनको हम परगना कहते थे, और परगना के बाद होते थे विलेजेस, ठीक है। तो इस तरीके से पूरा एडमिनिस्ट्रेशन आपको देखने को मिलेगा मुगल एरा में। ओके, अब यहाँ पे लैंड रेवेन्यू असेसमेंट करने की और भी कई सारी तकनीक या टेक्निक मुगल एरा में इस्तेमाल होती थी। उनमें एक और था जब्ती। तो जब्ती को हम बंदोबस्त सिस्टम भी बोलते हैं और इसको शेर शाह ने इंट्रोड्यूस किया था। शेर शाह ने बंदोबस्त या जब्ती सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था, ठीक है। एंड अकबर अपॉइंटेड करोरिस, करोरिस एक ऑफिसर था जो कि टैक्स को कलेक्ट करता था नदर्न इंडिया के पार्ट में, ठीक है। इस सिस्टम में क्या होता था, बेसिकली लैंड का मेजरमेंट किया जाता था और यहाँ पे उनकी प्रोडक्टिविटी के हिसाब से, अगर आपका खेत है उस पर प्रोडक्शन ज़्यादा होता है तो आपको टैक्स भी ज़्यादा पे करना पड़ेगा। तो उनका प्रोडक्टिविटी के हिसाब से और करंट में जो रेट चल रहा है उसके आधार पर लैंड रेवेन्यू डिसाइड किया जाता था। ये सिस्टम बेसिकली आप देखेंगे दिल्ली, इलाहाबाद, अवध, आगरा और लाहौर के एरिया में देखने को मिलेगा और यहाँ पे कैश के फॉर्म में रेवेन्यू कलेक्ट होता था। क्लियर। अब यहाँ आईने अकबरी जो अकबर के समय लिखी गई है, अकबर की जीवनी पर भी आधारित है आईने अकबरी, ठीक है। इसमें आपको अकबर के एंसेस्टर्स के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिलती है और कई सारे फसलों के बारे में भी यहाँ पे बताया गया है। तो रबी और खरीफ के क्रॉप के बारे में बताया गया है कि अकबर के समय या मुगल एरा में कौन सी फसलों का कल्टीवेशन किया जाता था, जैसे कि tobacco and maize, chilli powder and groundnut, मतलब मिर्चियों का उत्पादन और ग्राउंडनट, पाइनएप्पल, फिर मैंगो की different varieties, potato, tomato and guava, guava, indigo, indigo एक कमर्शियल क्रॉप थी, नील की खेती कमर्शियल क्रॉप थी, और सेरिकल्चर, सेरिकल्चर मतलब आपका रेशम के कीड़ों का पालन भी यहाँ पे किया जाता था। क्लियर। नेक्स्ट है, Who among the following Governor General enacted the law against the sati practice in the December 1829? वो कौन सा गवर्नर था जिसने सती प्रथा को बैन करने के लिए एक लॉ पास किया था 1829 में? तो आप सभी को पता है राजा राम मोहन रॉय और लॉर्ड विलियम बेंटिंक दोनों ने मिलकर एक बिल पास किया था और सती प्रथा को बैन कराया था। तो ऑप्शन नंबर 2 यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विलियम बेंटिंक का अगर टेन्योर देखेंगे तो 1828 से 1835 का आपको देखने को मिल जाता है। इसने जो ठग होते थे उनका भी खात्मा करने का काम किया था, सप्रेशन ऑफ ठग्स 1830। इसके अलावा इसके समय ही चार्टर एक्ट 1833 भी आया था, ठीक है। जब हम विलियम बेंटिंक की बात कर रहे हैं तो एक और गवर्नर के बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं, वो है Lord Canning. Lord Canning governor general of India रहे हैं जब भारत में 1857 का रिवॉल्ट हो रहा था। 1857 की क्रांति के समय गवर्नर कौन था? लॉर्ड कैनिंग थे। और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 आता है और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पावर ट्रांसफर कर दी जाती है ब्रिटिश क्राउन को, मतलब विक्टोरिया को, रानी विक्टोरिया को। और उसके बाद पहले वायसराय अपॉइंट होते हैं, वो भी लॉर्ड कैनिंग होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, The ruler of which of the following dynasty built the Khajuraho temple. Khajuraho के मंदिरों का निर्माण किस राजवंश ने कराया था 950 एडी से लेकर 1050 एडी के बीच में? तो हम सभी को पता है खजुराहो के मंदिर यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है और ये मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिल जाएंगे। कहाँ पर? ये आपको खजुराहो में, सॉरी खजुराहो में आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, कहाँ पर? चंदेल वंश ने, चंदेल राजाओं ने इसे तैयार किया हुआ है और ये हिंदू और जैन टेम्पल आपको देखने को मिलेंगे विंध्य माउंटेन रेंज में। यहाँ पर 1986 में इन्हें यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था और नागर स्टाइल में आपको ये मंदिर देखने को मिलते हैं। पहली बार इन मंदिरों की चर्चा कहाँ पर की गई थी? तो फर्स्ट टाइम इन्हें अबू रिहान अल बरूनी ने 1022 मतलब one zero two zero, one zero two two AD में और इब्न बतूता ने 1335 में अपनी बुक्स में इन मंदिरों को रिपोर्ट किया था। नेक्स्ट है, in August 1907 Madam Bhika Bhikaji Cama become the first person to host Indian flag on the foreign soil in. तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन तो यहाँ ही यही बन गया कि मैडम भीकाजी कामा पहली पर्सन है जिन्होंने विदेश में जाकर फॉरेन जमीन पे इंडिया के फ्लैग को होस्ट करने का काम किया था इन 1907। कहाँ पर? तो ये घटना हुई थी जर्मनी में। कहाँ पर हुई थी? आंसर हो जाएगा जर्मनी में। Option 1 is the right answer. Twenty second of August 1907 को भीकाजी कामा, मैडम भीकाजी कामा ने इंडियन फ्लैग को होस्ट किया था। ठीक है, इन्हें हम मदर ऑफ इंडियन रिवोल्यूशन भी कहते हैं और इन्होंने पेरिस इंडिया सोसाइटी का फॉर्मेशन भी किया है। अब इन्होंने ट्राई कलर को होस्ट किया था या फ्लैग किया था, लेकिन ट्राई कलर उस समय ऐसा ट्राई कलर नहीं था जो आज हम देखते हैं सेफ्रॉन, वाइट एंड ग्रीन। उस समय जो ट्राई कलर हुआ करता था वो ये है, ग्रीन, आप येलो देख सकते हैं और यहाँ पर आपको सेफ्रॉन कलर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ये 8 फ्लैग्स दिखाई देते हैं और ये 8 फ्लैग इंडिकेट करते हैं 8 प्रोविंस को। ठीक है, वहीं ये जो आपको मून और सन देखने को मिलता है ये हिंदू और मुस्लिम दोनों कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने का काम करता है। क्लियर है? 1907 में इन्होंने वंदे भारत, सॉरी वंदे मातरम जो मैगजीन पब्लिश होती थी, विनायक दामोदर सावरकर जी के साथ मिलके इन्होंने इसे को पब्लिश्ड किया था या को एडिटर थी भीकाजी कामा। ठीक है, नेक्स्ट है, the battle of Buxar was fought between the forces under the command of British East India Company led by the Hector Munro and the combined armies of. तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि 1764 में बैटल ऑफ बक्सर हो रहा है। एक तरफ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है और दूसरी तरफ यहाँ पे कंबाइंड आर्मी है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को लीड कर रहे हैं हेक्टर मुनरो। कौन लीड कर रहा है? हेक्टर मुनरो। लेकिन ये जो कंबाइंड आर्मी है ये किसकी है? तो इस, इसमें आपको तीन लोग देखने को मिलेंगे। एक है मीर कासिम, जो कि कभी बंगाल के नवाब हुआ करते थे, उनको हटा दिया है गद्दी से, तो भाग गए हैं वो, तो मीर, मीर कासिम है। मीर कासिम के बाद उस समय जो मुगल रूलर थे शाह आलम सेकेंड, वो हैं। और थर्ड नंबर पे आपको देखने को मिलेगा शुजाउद्दीन दौला ऑफ अवध। ठीक है, तो आपको ये तीन लोग यहाँ पे कंबाइंड आर्मी देखने को मिलेंगे, लेकिन उसके बाद भी ये हार जाते हैं और हारने के बाद फिर इन्हें इलाहाबाद की संधि, इलाहाबाद की ट्रिटी साइन करनी होती है 1765 में, और इसे कौन साइन कराता है? तो रॉबर्ट क्लाइव, इसे साइन कराने का काम करता है रॉबर्ट क्लाइव। ठीक, next, which one of the following tax was taken not in the cash but in the form of force labour in the Chola Chola period. तो चोला एम्पायर में ऐसा कौन सा टैक्स था जो कैश के फॉर्म में नहीं लिया जाता था? आपको टैक्स कैसे पे करना है? फोर्स लेबर करके। आपको खेतों में सिंचाई करनी है, घरों में काम करना है, आपको कोई भी मतलब वर्क करना पड़ेगा टैक्स को पे करने के लिए। ये कहाँ होता था? चोला एम्पायर में होता था और इसका नाम था वेती, वेती टैक्स। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चोला पीरियड में कई सारे टैक्सेस आपको देखने को मिलेंगे। चोला जो पीरियड था उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज आपको तमिल एंड संस्कृत देखने को मिलती है। यहाँ पर एक और टैक्स के बारे में जिक्र मिलता है जिसका नाम है कदामई टैक्स। बेसिकली चोला एम्पायर के फाउंडर विजयालय चोला हैं और उनके समय में आप देखेंगे इनके समय में एक और टैक्स इंट्रोड्यूस हुआ था which is कदामई टैक्स। और एक कदामई टैक्स बेसिकली जो फार्मर्स हैं, फार्मर जो भी यहाँ पे लगाते हैं, मतलब अपने किसान अपने खेतों में जो भी फसल को लगाते हैं उसके बाद उसको बेचते हैं और उस पर जो टैक्स देना पड़ता है, ठीक है, उसके ऊपर चर्चा की गई है। The Kadamai tax was form of the land income that the peasant were required to pay their landlord और the king. तो लैंडलॉर्ड या किंग को वो पे करते थे farmers. Blank among the following organize the arm revolution against the British Raj in 1879। यहाँ पर ना ही किसी ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिखा है, केवल एक ईयर लिख दिया कि 1879 में एक आर्म विद्रोह हुआ था, एक सैनिक विद्रोह हुआ था, कहाँ पर हुआ था और कौन उसे लीड कर रहा था। तो यहाँ पर 1879 की बात है। तो मैं हमेशा आपको बोलती हूँ एक थोड़ा सा आप याद रखने की कोशिश कीजिए ईयर, जैसे कि मुंडा विद्रोह कब हुआ, संताल विद्रोह को कब हुआ, भील विद्रोह कब हुआ, राइट। तो इससे एक आइडिया होगा। 1879 की बात हो रही है तो ये बात हो रही है वासुदेव बलवंत फड़के के बारे में। वसुदेव बलवंत फड़के के बारे में यहाँ पे बात हो रही है और ये रिलेशन है रामोसी विद्रोह से। जो रामोसी किसान विद्रोह हुआ था 1879 में सतारा एरिया ऑफ महाराष्ट्र में, उसके बारे में यहाँ पे चर्चा की गई है। इन्हें father of Indian arm revolution के नाम से भी जाना जाता है, वसुदेव बलवंत फड़के को। अब यहाँ पे बिरसा मुंडा का रिलेशन आप देखेंगे उलगुलान मूवमेंट से है, बूधो भगत का रिलेशन कोल विद्रोह से है, वहीं आप देखेंगे टिकेंद्रजीत सिंह का रिलेशन मणिपुर एक्सपेडिशन से आपको देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट है बैटल ऑफ तुकराई।
तुकराई। चलिए नेक्स्ट है द बैटल ऑफ तुकराई, जिसे हम बैटल ऑफ बजौरा के नाम से भी जानते हैं, इसे हम बैटल ऑफ मुगलमारी के नाम से भी जानते हैं, जो कि मुगल एम्पायर और बंगाल के सुल्तान के बीच में हुआ था। पूछा जा रहा है in which of the following year, किस साल में ये युद्ध लड़ा गया था, लड़ाई हुई थी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, 1575, 1575 में बैटल ऑफ तुकरोई लड़ी गई थी। एक तरफ मुगल एम्पायर था, दूसरी तरफ बंगाल की सल्तनत थी। और ये घटना कब की है? Third of March, third of March 1575 में। ठीक है, यहाँ पे जो बंगाल का सुल्तान था जो कि बैटल लड़ रहा था, उसका अगर आप देखेंगे नाम क्या था, दाऊद खान कर्रानी। क्या नाम है? दाऊद खान खर्रानी इसका नाम है। और ये लड़ाई हार गया था। और यहाँ पे एक ट्रिटी ऑफ कटक साइन की गई थी, जिसके अंदर आप देखेंगे उड़ीसा को छोड़कर बाकी जो बिहार और बंगाल का एरिया है उसे सीज कर लिया था, कब्जा कर लिया गया था बाय द अकबर या मुगल एम्पायर के द्वारा। The battle led to the treaty of Cuttack in which Daud Khan Karrani ceded the whole of Bengal and Bihar, retaining only Odisha. ठीक है, तो केवल उड़ीसा उसके पास रह गया था। नेक्स्ट बात करते हैं, the Kadamba dynasty was an ancient royal dynasty of the modern India या modern day. So modern day में आपको ये कदम्बा डायनेस्टी कहाँ पर देखने को मिलेगी? ये one of the first indigenously Kannada dynasty है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा कर्नाटका में। Option number 4 is the right answer. आप इस एरिया को देख पाएंगे कर्नाटका में, यहाँ पर आपको कदम्बा डायनेस्टी देखने को मिलेगी। इनका समय है 345 से लेकर 525 कॉमन एरा सीई में। ठीक है, बेसिकली इन्होंने नदन कर्नाटका और कोंकण एरिया में रूल किया है। इनकी कैपिटल आप देखेंगे तो वनावसी इनकी कैपिटल आपको देखने को मिल जाएगी। फाउंडर कौन है? तो कदम्बा डायनेस्टी के फाउंडर आपको देखने को मिलेंगे मयूर शर्मा। मयूर शर्मा इन 345 सीई में इन्होंने इस डायनेस्टी का फॉर्मेशन किया था। Done. Next, which of the following Indian state was the first to sign a subsidiary alliance? सहायक संधि, सब्सिडरी अलायंस को साइन करने वाला पहला इंडियन स्टेट कौन सा था? आंसर हो जाएगा Nizam of Hyderabad. Option 1 is the right answer. ठीक है, अब यहाँ पे सहायक संधि या आप कह सकते हैं सब्सिडरी अलायंस को काफी सारे राज्यों ने ज्वाइन किया था, जैसे कि अवध, गायकवाड़, सिंधिया, पेशवा, हैदराबाद, मैसूर, तंजौर। लेकिन सबसे पहले ज्वाइन करने वाला कौन था? हैदराबाद था। अब आपको एक ट्रिक देती हूँ जिससे आपको सीक्वेंस याद हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम में सीक्वेंस भी पूछा गया है। तो आप लोग ने एच एम टी मसालों के बारे में तो सुना होगा, ठीक है, तो एच एम टी मसाले, आप खाइए बस और खुश रहिए, ठीक है। एचएमटी मसाले आप खाइए और बस खुश रहिए। यहाँ पर हैदराबाद, मैसूर और तंजौर के बारे में बात हुई है। ये पहले तीन ऐसे राज्य हैं जिन्होंने सहायक संधि या सब्सिडरी अलायंस को ज्वाइन किया था। उसके बाद अवध एंड पेशवा, फिर भोसले और सिंधिया आपको देखने को मिलेंगे। आप चाहो तो इनके ईयर्स भी आप एक देख सकते हो कि कब इन्हें सब्सिडरी अलायंस का पार्ट बनाया गया था। फॉर एग्जाम्पल हैदराबाद इन 1798, ठीक है। अब कौन क्या लेकर आया, जैसे कि सब्सिडरी अलायंस सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली लेकर आया था। अगर हम बात करते हैं परमानेंट सेटलमेंट, जिसको हम स्थायी बंदोबस्त के नाम से जानते हैं, ये लॉर्ड कॉर्नवालिस लेकर आया। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, हड़प की नीति, ये कौन लेकर आया? लॉर्ड डलहौजी लेकर आया। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मतलब स्थानीय स्वशासन, ये लॉर्ड रिपन के समय आया। Hindu widow marriage remarriage act, ये लॉर्ड कैनिंग लेकर आया। बंगाल का विभाजन सभी को पता है 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय हुआ था। जब कांग्रेस का फॉर्मेशन हो रहा था 1885 में, उस समय गवर्नर कौन था? डफरिन था, डफरिन, ठीक है। और जब कलकत्ता से दिल्ली हम अपनी कैपिटल को ट्रांसफर कर रहे थे इन 1912, उस समय लॉर्ड हार्डिंग आप देखेंगे गवर्नर हुआ करते थे। तो कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोई इंसिडेंट हुआ है उस समय गवर्नर कौन है, तो ये लिस्ट आपको डेफिनेटली मदद करेगी। और इसकी पीडीएफ के लिए जैसे मैंने पहले ही कहा है, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम से पीडीएफ मिल जाएगी। अगर इस सीरीज आपको यूजफुल लग रही है, वो अगर आपको लग रहा है ये आने वाले एग्जाम में आपकी मदद करेगी, आपको क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं, क्योंकि ये सारे PYQs है, मैंने कोई भी क्वेश्चन यहाँ पे फ्रेम नहीं किया जो एसएससी ने पूछे, बस मैं उनको एक्सप्लेन कर रही हूँ। अगर अच्छा लग रहा है तो बिल्कुल इस लिंक को आप शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, आपके वो सारे फ्रेंड्स जो SSC exam, railway exam, state, UPSC या अदर एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं और पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे अपकमिंग क्लासेस के नोटिफिकेशन मिल सके। अगर आप किसी और भी ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो कृपया करके इस लिंक को शेयर करें। ओके, चलो। At which of the following place was the formal proclamation of the Swadeshi movement made on the seventh of August nineteen zero four, nineteen zero five? तो 7 अगस्त 1905 को वो कौन सी जगह है जहां पे स्वदेशी मूवमेंट की घोषणा की गई थी? आंसर हो जाएगा यहाँ पे Calcutta town hall. Option number second बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सो स्वदेशी मूवमेंट की घोषणा सेवन्थ ऑफ अगस्त 1905 को कैलकाटा टाउन हॉल बंगाल से की गई थी। कब की गई थी? जब लॉर्ड कर्जन ने अनाउंस किया था कि 1905 में हम बंगाल का पार्टीशन कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है Vijayanagar empire was founded in which of the following year. तो बहुत इजी क्वेश्चन है और कई बार रिपीटेड क्वेश्चन है, तो याद रखेंगे विजयनगर एम्पायर का फॉर्मेशन 1336 में हुआ था और हरिहर और बुक्का नाम के दो भाइयों ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। क्लियर। अब यहाँ पे जो विजयनगर एम्पायर है, अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको कई सारी डायनेस्टी, मतलब जो संगमा एम्पायर है उसमें कई सारी डायनेस्टीज देखने को मिलती है, जैसे कि सलूबा, तुलुबा एंड आड़ावीरू। इनके बारे में हम बिल्कुल बहुत जल्दी डिस्कस करने वाले हैं अपनी थ्योरी क्लास में।
नेक्स्ट है Bijapur was annexed by the Aurangzeb in which year. तो यहाँ पे मराठाओं का रूल हुआ करता था बीजापुर में एक तरीके से। शिवाजी महाराज ने इस पूरे एरिया में मराठा सल्तनत की स्थापना की थी और मराठाओं की पावर को रोकने के लिए औरंगजेब ने एनेक्स कर लिया था, कब्जा कर लिया था बीजापुर को 1686 में। कब है ये घटना? 1686 की ये घटना है। और औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? तो 1707 में औरंगजेब की डेथ आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक, done. Next, the battle of Khatauli fought was in 1517 between the kingdom of Mewar under the Rana Sanga and. तो यहाँ पे जो बैटल ऑफ खतौली है वो 1517 में लड़ी जा रही है। एक तरफ है राणा सांगा, एक तरफ है राणा सांगा और दूसरी तरफ कौन है, दूसरी तरफ कौन है ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी है दूसरी तरफ, ठीक है। इब्राहिम लोदी अगर आप देखेंगे तो आपको दिल्ली सल्तनत का जो लास्ट राजा देखने को मिलेगा वो इब्राहिम लोदी है। और इब्राहिम लोदी को 1526 में पानीपत के बैटल में बाबर ने डिफीट किया था और मुगल सल्तनत की स्थापना भी की थी। इब्राहिम लोदी का समय 1517 से लेकर 1526 के बीच में आपको देखने को मिलेगा। और बैटल ऑफ खतौली में इब्राहिम लोदी की हार हुई थी, राणा सांगा ने इनको कैप्चर कर लिया था और फिर रैंसम कलेक्ट करके इनको जाने दिया था। ठीक। Who among the following is credited with popularizing the catch phrase इंकलाब जिंदाबाद? तो इंकलाब जिंदाबाद ये जो स्लोगन है वो किसको क्रेडिट दिया जाता है इसे पॉपुलर करने के लिए? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा भगत सिंह। भगत सिंह जी ने जब असेंबली पे बॉम्ब गिराया था, ठीक है, भगत सिंह जी और उनके साथ जो बटुकेश्वर दत्त जी थे, जब उन्होंने सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बॉम्ब फेंका था उसी समय इन्होंने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था 1929 में। बट ये जो स्लोगन है ना, ये स्लोगन लिखा किसने, ये स्लोगन है किसका? तो मौलाना हसरत मोहानी, मौलाना हसरत मोहानी ने ये स्लोगन दिया था इंकलाब जिंदाबाद। ठीक, अच्छा, इनको तो सभी लोग जानते ही होंगे भाई, इनका नाम क्या है? एडोल्फ हिटलर है। ठीक है, इनकी एक अपनी ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम है मीन कैम्फ। आप यहाँ देख सकते हैं मीन कैम्फ। बोला जा रहा है इनकी जो ऑटोग्राफी है, जो पुस्तक है, ये ओरिजिनली किस लैंग्वेज में रिटर्न है? तो आंसर हो जाएगा जर्मन से थे तो जर्मनी लैंग्वेज ही होगी, मतलब जर्मनी से थे तो जर्मन लैंग्वेज ही होगी। 1925 में ऑटोबायोग्राफी है इनकी। ठीक है, इसके दो वॉल्यूम है, एक 1925 और 1927 में पब्लिश हुए थे। In which of the following session did the Congress split into the two factions? तो यहाँ पे वो कौन सा समय है जब कांग्रेस दो पार्ट्स में डिवाइड हो गई थी, तो उसे हम सूरत स्प्लिट के नाम से भी जानते हैं। और ये घटना 1907 की आपको देखने को मिलेगी, जिसमें आपको एक तरफ गरम दल और एक तरफ नरम दल, मतलब एक तरफ मॉडरेट और एक तरफ एक्सट्रीमिस्ट देखने को मिलेंगे। एक्सट्रीमिस्ट के जो लीडर थे ना वो लाल बाल पाल थे। ठीक है, वहीं अगर मॉडरेट की तरफ जाएंगे तो गोपाल कृष्ण गोखले जैसे आपको लीडर्स वहां पर देखने को मिल जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
ठीक है, यहाँ पे जो एक्चुअली हुआ क्या था, जो सूरत का सेशन होना था 1907 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का, तो यहाँ पे जो गरम दल के लीडर थे वो चाहते थे कि या तो लाल बाल पाल में से, मतलब तिलक जी से, तिलक जी या फिर लाला लाजपत राय, इनमें से कोई एक व्यक्ति जो है वो प्रेसिडेंट बन जाए। लेकिन जो मॉडरेट थे वो नहीं चाहते थे। तो फाइनली फिर यहाँ देखेंगे आप रास बिहारी घोष को प्रेसिडेंट बनाया गया था, जिसके बाद कांग्रेस के जो मॉडरेट थे वो नाराज हो गए और कांग्रेस स्प्लिट हो गई। When was Awadh annexed by the Lord Dalhousie? तो लॉर्ड डलहौजी की हड़प की नीति अभी हमने देखी, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को देखा, इन्होंने कब्जा कर लिया था अवध पे, क्योंकि जब कोई प्रॉपर उत्तराधिकारी नहीं होता था, राजा का बेटा या नहीं होता था, गोद लिया हुआ पुत्र है अगर, तो उसको ये लोग राजा नहीं मानते थे। तो अवध को इन्होंने एनेक्स कर लिया। और ये घटना कब की है? तो 18, आप देखेंगे ये घटना 1856 की है। यही रीजन है कि फिर बाद में बेगम हजरत महल ने, क्योंकि अ-, अ-, अवध की राजगद्दी इनको दी नहीं गई, मतलब एनेक्स कर लिया, तो इसलिए फिर 1857 की रिवॉल्ट में वो पार्टिसिपेट करती हैं। आप यहाँ पे कुछ और राज्यों को देख सकते हैं, जैसे कि सतारा को 1848 में, संभलपुर को 1849 में, जैतपुर को 1849 में, फिर भगात, भगत और आपका उदयपुर को भी एनेक्स किया था under the doctrine of lapse by the Lord Dalhousie. Next है Communist Party of India CPI was founded at blank in October 1920। तो इस सीपीआई या कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का फॉर्मेशन अक्टूबर 1920 में हुआ था। कहाँ पर? तो ये हुआ था ताशकंद में। कहाँ पर हुआ था? ताशकंद में इसका फॉर्मेशन हुआ था और एम एन रॉय इसके फाउंडर हैं। बाद में आप देखेंगे सीपीआईएम मतलब Communist Party of India Marxist, ये फॉर्म हुई थी स्प्लिट होके इन 1964। ठीक, नेक्स्ट है Asafullah Khan was sentenced to death for blank. Asafullah Khan को फांसी की सजा दी गई थी, क्या रीजन था, क्या इन्होंने काम किया था ऐसा? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे, आप लोग ने काकोरी ट्रेन का जो कांड है वो जरूर सुना होगा, काकोरी कांड के नाम से उसको हम जानते हैं, ऑप्शन नंबर 3। तो नाइन्थ ऑफ अगस्त 1925 में जो हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के लीडर्स थे, जिसमें राम प्रसाद बिस्मिल जी, अशफाक उल्ला खां, चंद्रशेखर आजाद, रोशन सिंह जैसे लीडर्स शामिल थे, इन्होंने यहाँ पर काकोरी ट्रेन को लूटने का काम किया था, जिसके बाद इनको फांसी की सजा यहाँ पर दी गई थी। नेक्स्ट बात करेंगे, who among the following was the commander of Muhammad Ghori and also the founded the slave dynasty in India? तो मोहम्मद गौरी का कमांडर था कौन? आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही गुलाम वंश या स्लेव डायनेस्टी की शुरुआत की थी, तो ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अभी जो कुतुबुद्दीन ऐबक है ये फाउंडर है स्लेव डायनेस्टी का, इसे लाख बख्श भी कहा जाता है, ये इसे लाख बख्श भी कहा जाता है। और एक दिन ये पोलो या चौगान खेल रहा था और घोड़े से गिर गया और इसकी डेथ हो जाती है 1210 एडी में। और इसके बाद इल्तुतमिश गद्दी पे बैठता है। इल्तुतमिश को, इल्तुतमिश को एक्चुअल फाउंडर माना जाता है दिल्ली सल्तनत का। क्लियर है?
चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, All India Khilafat Conference in November 1919 took place at. तो ऑल इंडिया खिलाफत कॉन्फ्रेंस कहाँ पर हुई थी इसकी मीटिंग और इसको लीड कौन कर रहा था, और नवंबर 1919 में ही हुई थी। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर दिल्ली में हुई थी। ठीक है, खिलाफत मूवमेंट का समय आप 1919 से लेकर 1924 तक देख सकते हैं। इसे हम इंडियन मुस्लिम मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं। अभी जो ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस या खिलाफत कॉन्फ्रेंस हो रही थी दिल्ली में ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर को, ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर 1919 को, और उसके चेयरमैन कौन थे? तो महात्मा गांधी जी इसके चेयरमैन आपको देखने को मिलेंगे। शौकत अली, मौलाना मोहम्मद अली, कई सारे इंपॉर्टेंट लीडर्स आपको इस मूवमेंट का पार्ट देखने को मिलेंगे। अब ये क्वेश्चन मैंने पुराने PYQs में भी आपके साथ डिस्कस किया है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कन्नौज ट्रायंगल वॉर के बारे में, जिसको हम त्रिपक्षीय युद्ध भी कहते हैं। त्रिपक्षीय युद्ध के नाम से भी इसमें जाना जाता है। पूछा जा रहा है कन्नौज के लिए कौन से तीन डायनेस्टीज थी जो आपस में फाइट कर रही थी एट से लेकर नाइन्थ ऑफ सेंचुरी के बीच में। तो यहाँ पर आपको पालास, प्रतिहार्स एंड राष्ट्रकूटा देखने को मिलेंगे। पाल बंगाल में रूल किया करते थे, प्रतिहार सेंट्रल इंडिया में थे और राष्ट्रकूट दक्कन में थे, और ये तीनों लड़ाई कर रहे थे कन्नौज के लिए। ठीक, नेक्स्ट है which among the following university is founded by Pandit Madan Mohan Malviya. तो पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने कौन सी यूनिवर्सिटी का फॉर्मेशन किया था? आंसर हो जाएगा बी एच यू, जिसको आज हम बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के नाम से जानते हैं, इन नाइनटीन सिक्सटीन, इन नाइनटीन सिक्सटीन, उन्नीस सौ सोलह। नेक्स्ट है In 1856, Governor General of blank decided that Bahadur Shah Zafar would be the last Mughal king, and after his death, none of his descendants would be recognized as a king. They would just be called prince. यहाँ पे वो कौन सा गवर्नर जनरल है जिसने 1856 में कहा था, डिसाइड किया था कि बहादुर शाह जफर लास्ट मुगल रूलर होंगे, इस इनकी डेथ के बाद इनका कोई उत्तराधिकारी जो है वो राजा नहीं होगा, उनको हम सिंपली प्रिंस कहेंगे। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर option number 1, Canning, Lord Canning ने ये घोषणा यहाँ पे की थी। ठीक, नेक्स्ट है which of the following war ended with treaty of Salbai. तो सालबाई की संधि से कौन सा युद्ध समाप्त हुआ था? आप लोगों ने एंग्लो मराठा वॉर के बारे में डेफिनेटली सुना होगा। एंग्लो मराठा वॉर फर्स्ट, इसकी जो स्टार्टिंग होती है ना वो ट्रिटी ऑफ सूरत से होती है, सूरत की संधि से स्टार्टिंग होती है और सालबाई की संधि पे खत्म होती है। क्लियर? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट क्या हो जाएगा? पहला, Anglo Maratha war. Okay, next, which of the following were not a part of citadel in the Harappan civilization या हड़प्पन आर्किटेक्ट। तो हड़प्पन सिविलाइजेशन या इंडस वैली सिविलाइजेशन में जनरली जो पूरी टाउनशिप थी वो दो पार्ट्स में थी, एक अपर पार्ट और एक लोअर पार्ट। अपर पार्ट को हम सिटाडल कहते थे और अपर पार्ट में आपको स्टोर हाउसेस देखने को मिलते हैं फॉर ग्रेन्स, आपको ग्रेट बाथ जैसे कि मोहनजोदाड़ो में ग्रेट बाथ देखने को मिलता है, वहीं कालीबंगन जैसे एरिया में आपको यज्ञ की वेदियां, जो फायर ऑल्टर्स या यज्ञ की वेदियां हैं वो देखने को मिलती हैं। लेकिन जो रेसिडेंशियल बिल्डिंग थी वो लोअर हाउस में थी, मतलब लोअर पार्ट में थी।
ना कि अपर पार्ट में। तो यहाँ पे चौथा स्टेटमेंट गलत है, बाकी सारा मामला सही है। क्लियर है? नेक्स्ट है, who was the author of Tarikh e Mubarak Shahi. तो तारीख ए मुबारक शाही के ऑथर कौन है, जिसे पर्शियन लैंग्वेज में लिखा है और इससे हमें दिल्ली सल्तनत के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। अगर स्पेसिफिक कर दिया जाए दिल्ली सल्तनत में कौन सी सल्तनत, तो आपको सैयद वंश याद रखना है। सैयद डायनेस्टी या सैयद राजवंश के बारे में हमको इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है? तारीख ए मुबारक शाही से मिलती है। और ये पुस्तक किसने लिखी है? तो याहा बिन अहमद सरहिंद ने लिखी है। याहा बिन अहमद सरहिंद की पुस्तक आपको ये देखने को मिलेगी। ठीक है, next, the claim for Swaraj और self government within the British Empire on the model of self-governing colonies like Australia and Canada was put forward from the Congress platform in 1905 by। यहाँ पे लिखा है स्वराज या सेल्फ गवर्नमेंट की बात, ये लोग चाहते हैं कि ऑस्ट्रेलिया एंड कनाडा की तरह ही भारत में सेल्फ गवर्निंग हो। ये पहली बार ये स्टेप किसने उठाया, ये बात किसने सबके सामने 1905 में रखी? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर 4, गोपाल कृष्ण गोखले। तो गोपाल कृष्ण गोखले जी ने 1905 में ये स्वदेश के बारे में, सेल्फ गवर्नमेंट के बारे में डिमांड की। उसके बाद अगला जो सेशन होता है कैलकाटा सेशन, जिसके हेड होते हैं दादा भाई नौरोजी, और उन्होंने भी 1906 में सेम बात यहाँ पे कही थी। ठीक, next, in blank the Mughal emperor appointed the company as a Diwan of province of Bengal. यहाँ पे बोला गया है कि किस समय में, कौन से समय में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवान अपॉइंट किया गया था बंगाल का। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ये इलाहाबाद की संधि जब हुई थी ना 1765 में बक्सर के बैटल के बाद रॉबर्ट क्लाइव के समय, यहीं पर ये घटना हुई है। ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव के समय यहीं पर ये घटना हुई है कि बंगाल के दीवानी rights British East India Company को दे दिए गए थे। ठीक है, तो 1765 इज द राइट आंसर। यहाँ पर जो ट्रिटी हुई थी ना शाह आलम सेकंड के साथ, जो कि उस समय मुगल रूलर थे, इन्होंने ही दीवानी राइट्स बंगाल, बिहार और उड़ीसा के ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिए थे in the exchange of annual payment of 26 lakh रुपए, 26 लाख रुपए के लिए। ठीक है, नेक्स्ट है, in Delhi Sultanate which of the following is known as the Bandgan. तो वंदगान या वंदगन के नाम से किन्हें जाना जाता है? तो बेसिकली दिल्ली सल्तनत में हमें उस समय उन लोगों को कुछ ऐसे लोगों की जरूरत थी जिन पे वो बहुत ट्रस्ट कर सकें। तो ये लोग जनरली स्लेव्स को लेकर आते थे और स्लेव्स को लाके मिलिट्री सर्विसेज में ज्वाइन कराते थे। तो ये जो स्पेशल स्लेव्स लेकर आया जाते थे उनको ही वंदगन कहा जाता था इन दिल्ली सल्तनत। क्लियर? स्पेशली इल्तुतमिश के समय से ये घटना शुरू होती है, पर्शिया से इनको लाया जाता था।
In a south who was the founder of the dynasty called the Rashtrakuta? तो राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? हमने पहले भी डिस्कस किया है, Danti Durga is the right answer. Danti Durga ने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी, ठीक है, जिसकी कैपिटल आपको गुलबर्ग देखने को मिलेगी in the region of Karnataka. ठीक, नेक्स्ट है, in which of these battle the involvement of Mughal army was not there. इनमें से कौन सा ऐसा युद्ध है जिसमें से मुगल आर्मी का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है? तो आइए एक एक करके देखते हैं। बैटल ऑफ हल्दी घाटी, यार बैटल ऑफ हल्दी घाटी में तो अकबर था, मतलब वो तो मुगल था। बैटल ऑफ बक्सर अभी हमने देखा शाह आलम, शाह आलम भी तो मुगल था। बैटल ऑफ पानीपत 2 ये भी अकबर के समय की हुई है, लेकिन बैटल ऑफ अलीबल ये सिखों से रिलेटेड है, ना कि मुगलों से। तो ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, बैटल ऑफ अलीबल ये आपकी सिख खालसा आर्मी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में सतलज रिवर पंजाब के किनारे, पंजाब में सतलज रिवर के किनारे ट्वेंटी ऑफ जनवरी 1846 में लड़ी गई थी। बाकी सारी बैटल्स में आपको मुस्लिम्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है Dahsala system. This is very important question, कई बार ये question railway and other exam में रिपीट हुआ है। The Dahsala system under the administration of Akbar was related to. तो दहसाला सिस्टम का रिलेशन लैंड रेवेन्यू सिस्टम से है, और दहसाला सिस्टम को इंट्रोड्यूस किसने किया था, ये कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया था? तो अकबर के दरबार में नौ रत्न रहा करते थे, तो इन नौ रत्नों में से इनका एक फाइनेंस मिनिस्टर था जिनका नाम है राजा टोडरमल, और उन्होंने ही इस दहसाला सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था 1580 में। क्लियर है, डन। बाकी आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, इसमें दहसाला सिस्टम में जो जमीन थी, लैंड था, उसको चार अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया था, पोलाज, परोती, चाछर एंड बंजर। ठीक है, और उसके अकॉर्डिंगली आपको टैक्स देना होता था। नेक्स्ट है, who founded the Asiatic Society of Bengal in 1784। तो एशियाटिक सोसाइटी बंगाल में 1784 में किसने स्थापना की थी? तो आंसर हो जाएगा सर विलियम्स जोन्स ने की थी। क्यों की थी भाई? जब आप इंडिया में रह रहे हो तो इंडिया के कल्चर को, इंडिया के लोगों को, इंडिया की भाषा को समझना पड़ेगा, इंडिया के कल्चर को सीखना पड़ेगा, संस्कृत में रिसर्च करनी पड़ेगी अगर आपको वेदों का ज्ञान चाहिए है तो बिल्कुल, इसलिए इस सोसाइटी का फॉर्मेशन किया गया था। ठीक है, sir William Jones is the right answer. Next है, in 1342 one of the noble Haji Ilyas Khan united Bengal and become its ruler under the title of blank and laid the foundation of, uh, stone of the Ilyas Shah dynasty. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि 1342 में हाजी इलियास खान ने बंगाल को यूनाइट किया और बंगाल का रूलर बन गया। उसने क्या टाइटल एडॉप्ट किया था और इलियास शाह डायनेस्टी की शुरुआत की थी? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, option number 1 is the right answer, Shamsuddin Ilyas Shah सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस प्रॉब्लम की जड़ बताते हैं। तो गियासुद्दीन तुगलक था। गियासुद्दीन तुगलक ने क्या किया, बंगाल को पार्टीशन कर दिया और तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया इसको, ठीक है। कौन कौन से, तो लखनौती, सतगांव और सोनारगांव। फिर इसी के लिए लड़ाइयाँ शुरू हुई और बाद में इसको रीयूनाइट किया गया शाह डायनेस्टी में, ठीक है। नेक्स्ट है Anushilan Samiti was active in which part of the Indian subcontinent in the twentieth century. तो अनुशीलन समिति के बारे में अगर बात करते हैं तो ये लोगों के हेल्थ, योगा से भी एसोसिएटेड होती है और ये आपको बंगाल में देखने को मिलेगी, कैलकाटा में। Option number two is the right answer, ठीक है। इसका फॉर्मेशन ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च 1902 में किया गया था। इसके फाउंडर है सतीश चंद्र। इसके अलावा सतीश चंद्र के अलावा अरबिंदो घोष हैं, सरला देवी हैं, इसके अलावा आपको यहाँ पे प्रमाथ मित्रा भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। इन्होंने बेसिकली स्वामी विवेकानंद जी की जो टीचिंग्स थी उनसे इंस्पायर होकर अनुशीलन समिति का फॉर्मेशन किया था और काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस थे बंकिम चंद्र चटर्जी की आनंद मठ से, ठीक है। यहाँ पर जो अरविंदो घोष हैं और बिपिन चंद्र पाल, इन दोनों ने मिलकर एक बंगाली वीकली की शुरुआत भी की थी जिसका नाम था युगांतर, ठीक है। Next, which Bahmani ruler granted the title chief of the merchant और मलिकुत तुजर टू द महमूद गबन। देखिएगा, एक व्यक्ति था जिसका नाम था महमूद गबन। महमूद गबन के समय जो बहमनी किंगडम था वो पीक पर पहुंच गया था, ठीक है। महमूद गवन को एक टाइटल दिया गया था जिसका नाम है चीफ ऑफ मर्चेंट, या इसे हम मलिकुत तुजार के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। ये टाइटल इन्हें किसने दिया? तो ये टाइटल इन्हें हुमायूं शाह ने दिया था। Option one is the right answer, Humayun Shah. Bahmani kingdom के बारे में बात करें तो इनका समय 1347 से लेकर थर्टीन, सॉरी, 1526 एडी के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। बाद में इसे वजीर या फिर प्राइम मिनिस्टर भी अपॉइंट किया गया था, ठीक है। Next Shivaji, the famous Maratha warrior, fought against who among the following Mughal emperor. तो शिवाजी महाराज जी की जो बैटल हुई थी वो औरंगजेब के से हुई थी, जब औरंगजेब ने बीजापुर को एनेक्स भी कर लिया था, ठीक है। During the battle of Chanderi और the siege of Chanderi, the Mughal emperor blank had defeated Rajput in 1528। तो यहाँ पे सिंपल सी बात हो रही है बैटल ऑफ चंदेरी, चंदेरी के युद्ध के बारे में बात हो रही है जो कि 1528 में मुगलों और राजपूतों के बीच में होता है। राजपूत की तरफ से लीड कर रहे होते हैं मेदिनी राय, वहीं मुगलों की तरफ से लीड कर रहे होते हैं बाबर, ठीक। Next, who among the following was the founder of Bhoodan Yojana या भूदान यज्ञ, भूदान मूवमेंट के फाउंडर कौन है? देखिएगा, जब हमारा देश आज़ाद हो गया, आज़ादी के बाद देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं उनके पास ज़मीन ही नहीं है, लैंडलेस है वो, किसानी कैसे करेंगे, क्योंकि जो लैंड ओनर्स थे या जो जमींदार थे उनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है। तो अब जमींदारों को इनकरेज करना है कि आप इतनी ज़्यादा ज़मीन रख के क्या करोगे, आप डोनेट कर दो, और जो लैंडलेस पीजेंट है, जिन किसानों के पास ज़मीन नहीं है, उनको हम ज़मीन देंगे जिनसे उनका भी काम चलता रहे। इसलिए भूदान योजना या भूदान मूवमेंट की शुरुआत की, और ये शुरुआत किसने की? विनोबा भावे ने की। 1951 की ये घटना आपको देखने को मिलेगी।
इसके अंदर इन्होंने 6 साल में 1.9 मिलियन हेक्टेयर जमीन को कलेक्ट कर लिया था। नेक्स्ट बात करते हैं वंदे मातरम, जो कि हमारा नेशनल सॉन्ग है इंडिया का, और इसे लिखा है बंकिम चंद्र चैटर्जी ने या बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। ये किस नोबल से लिया गया है? टेकन फ्रॉम द नोबल। किस नोबल से? आनंद मठ से है। Option 3 is the right answer. इसे 1882 में आनंद मठ लिखा गया था। In which year did Ambedkar start a temple entry movement? जो दलित क्लास थे, दलित वर्ग था, उनको मंदिरों में एंट्री के लिए एक टेम्पल एंट्री मूवमेंट की शुरुआत बाबा साहब अंबेडकर ने की थी और ये शुरुआत 1927 में, 1927 में की गई है। ठीक है, 1927 is the right answer. Next है अमोघ वर्ष। अमोघ वर्ष ने एक रचना लिखी है जिसका नाम है कवि राजमार्ग। ये कवि राजमार्ग जो रचना है वो किस लैंग्वेज में है? ठीक है, तो अमोघ वर्ष की रचना है कवि राजमार्ग और ये आपको देखने को मिल जाएगी ऑप्शन नंबर 3 कन्नड़ा लैंग्वेज में। ठीक है, इसमें इन्होंने राष्ट्रकूट किंग के बारे में बताया है, मतलब अमोघ वर्षा वन के बारे में बताया है। इसमें बताया है कि इस तरीके से इन्होंने जैनिज्म, बुद्धिज्म और हिंदुज्म को संरक्षण दिया था और बाद में जाके जिन सेना, जैन मॉन्क थे जिन सेना, उनके साथ मिलके जैनिज्म को जैनिज्म में कन्वर्ट हो गए थे। ठीक है, जैन धर्म को ज्वाइन कर लिया था। नेक्स्ट है, who among the following was the viceroy of India during the formation of Indian National Congress? तो ये बात हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस की थी। Dufferin is the right answer. Dufferin is the right answer, option 3। कब हुआ था फॉर्मेशन? तो आपको पता है 1885 में हुआ था। ए ओ ह्यूम ने किया था और पहला जो इनका बॉम्बे सेशन होता है 28 दिसंबर से 31 दिसंबर के बीच में, इसके जो अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं, वो व्योमेश चंद्र बनर्जी आपको देखने को मिल जाएंगे। क्लियर? तो इस तरीके से ये हमने सीपीओ के क्वेश्चंस किए। काफी कुछ नया इन्फॉर्मेशन डेफिनेटली आपको मिला होगा। ऐसे कुछ क्वेश्चंस आपको मिले होंगे जो जिसको आपने किसी बुक में नहीं पढ़ा है, तो आपका एक डेटाबेस रेडी हो रहा है। PYQ का यही फायदा होता है। चलिए अब अगले क्वेश्चन का आंसर आप हमें देंगे कमेंट सेक्शन में। In the individual satyagraha Vinoba Bhave was the first satyagrahi. Second satyagrahi कौन थे? ठीक है, ऑप्शंस हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचारी या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। जो भी सही आंसर है वो आप हमें कमेंट में दे सकते हैं। इसी तरीके की न्यू सीरीज के साथ बिल्कुल मैं आपके साथ कनेक्ट होंगी। बहुत जल्दी ज्योग्राफी और पॉलिटी के PYQ भी हम डिस्कस करेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड जाते जाते लिंक को शेयर करना नहीं भूलेंगे एंड लाइक बटन पर क्लिक भी कर सकते हैं। Okay, take care.